गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं पूनम ठाकरे ऑनलाइन क्लास में आप लोगों का स्वागत करती हूँ। आज मैं क्लास थ्री सब्जेक्ट मैथ प्रश्नावली एक दशमलव पाँच आप लोगों को समझाऊँगी, लेकिन सबसे पहले हम बुक में पढ़ेंगे, उसके बाद हम बोर्ड पे समझाएँगे। ओके बच्चों,
प्रश्नावली एक दशमलव पाँच, इसमें हम देखेंगे रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। फर्स्ट है पचास पैसे बराबर दस पैसे के, ये खाली बॉक्स है उसमें फिर बाद में सिक्के, मतलब पचास पैसा हो और आपको दस दस पैसे के कितने सिक्के दिए जाएँगे तो पचास पैसा होगा। हमारा आंसर कितना आएगा? पाँच, मतलब दस पैसे के पाँच सिक्के होंगे हमारे पास तो कितना होगा? पचास पैसे। उसी तरह से सेकंड, दो रुपये बराबर पच्चीस पैसे के कितने सिक्के। अब एक रुपये का पच्चीस पच्चीस पैसे के कितने सिक्के होंगे तो एक रुपया होगा चार सिक्के, चार सिक्के। तो उसी तरह से दो रुपये के कितने सिक्के होंगे? दो रुपये मतलब पचास पच्चीस पैसे के कितने सिक्के? आठ सिक्के। उसी क्रम में हमको बाकी सभी कर पचास पैसे के चार सिक्के मतलब दो रुपये प्लस एक रुपया, एक रुपये के तीन सिक्के मतलब पचास पैसे के चार सिक्के मतलब दो रुपये और एक रुपये का तीन सिक्के मतलब तीन रुपये। दो और तीन कितना होगा यहाँ पे? पाँच रुपये। उसके बाद दस रुपये का एक नोट बराबर दो रुपये के पाँच नोट। उसी तरह पचास रुपये का एक नोट और पाँच रुपये के मतलब रुपए के पाँच नोट। अब पाँच नोट कितने रुपए के होंगे? दस दस रुपए के। दस रुपए के पाँच नोट होंगे तो कितना हो जाएगा? पचास रुपये। उसी क्रम में हमें देखना है दिए हुए समय के अनुसार निम्नांकित घड़ियों में सुइयां बनाइए। यहाँ पे घड़ी दी हुई है, टाइम लिखा है, वो हमें यहाँ पे सुई बनाना है। तीन बज के तीस मिनट। अब हम यहाँ पे सुई बनाएंगे। ये देखो बच्चों, घंटे का सुई तीन और चार के बीच में और मिनट का छः पे, ये हो गया हमारा साढ़े तीन। अब उसी क्रम में दूसरा देखेंगे सात, घंटे का सुई सात पे और मिनट का बारह पे। अब यहाँ पे दो और है, ये आप लोगों को बनाना है। कितना बजे? साढ़े नौ, नौ बज के तीस मिनट और यहाँ पे बारह बजे, ये आप लोगों को बनाना है। उसके बाद हम देखेंगे रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। एक मिनट बराबर कितने सेकंड? साठ सेकंड, मतलब एक मिनट में कितना सेकंड होता है? साठ सेकंड। एक घंटा में कितने मिनट होता है? साठ मिनट। तो देखेंगे एक सप्ताह में कितने दिन होते हैं?
सात दिन। देखेंगे एक लीटर में एक हज़ार मिली होता है। उसके बाद एक वर्ष में तीन सौ पैंसठ दिन होता है। ग्यारह नंबर एक अधिवर्ष में कितना होता है? मतलब एक वर्ष में एक दिन बढ़ जाता है, तीन सौ छाछठ दिन होता है। उसके बाद बारह नंबर एक रुपया में सौ पैसे होते हैं। एक किमी बराबर एक हज़ार मीटर, एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर। और एक वर्ष में कितने महीने होते हैं? बारह। इसी तरह से हम आगे का क्वेश्चन देखेंगे। बच्चों, ये आप लोगों को होमवर्क है, एच डब्ल्यू। ये आप लोगों को होमवर्क करना है। सोलह नंबर, अपनी अभ्यास पुस्तिका में दिनों के नाम क्रम में लिखिए। रविवार, सोमवार, मंगलवार, इस तरह से आप लोग को सातों दिन के नाम लिखना है। उसके बाद सत्रह नंबर, अपनी अभ्यास पुस्तिका में उन दिनों के नाम लिखिए जिनमें इकतीस दिन होते हैं। जनवरी फरवरी में, जनवरी से दिसंबर तक लिखना है और वो कौन कौन सा जिसमें इकतीस दिन का महीना होता है वो महीनों के नाम लिखना है। अठारह नंबर, उस महीने का नाम लिखिए जिसमें अट्ठाईस दिन या उनतीस दिन होते हैं। उसके बाद है उन्नीस, अपनी अभ्यास पुस्तिका में निम्नलिखित समय बजाती हुई घड़ियाँ बनाइए। इसमें हमें घड़ी बनाना आठ बजे है, बी में दस बज के तीस मिनट, सी में एक बज के तीस मिनट और डी में पाँच बज के तीस मिनट। ये आप लोग को घड़ी अपने कॉपी में बनाना है।
अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, निम्नांकित प्रत्येक आकृति का नाम लिखिए। अब हमारे सामने कुछ आकृतियाँ हैं जिसका हमको नाम लिखना है। ये देखो बच्चों, ये कौन सा आकार है हमारा? बेलन। बेलन के आकार का है, इसीलिए हम इसे बेलन आकार कहते हैं। उसके बाद ये देखो, ये हमारा जैसे हम बर्थडे में टोपी लगाते हैं उस तरीके का, इसे हम क्या कहते हैं? शंकु। उसके बाद ये है हमारा घनाभ और लास्ट में हमारा ये क्या है? तीन कोण है, इसीलिए इसे है त्रिभुज। त्रि, तीन भुजाएँ हैं, इसीलिए हम इसे कहते हैं त्रिभुज। उसके बाद है निम्नांकित प्रत्येक आकृति में उसके नीचे लिखे भाग में रंग भरिए। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे देखिए कुछ आकृतियाँ दी हुई हैं और हमें इसका कुछ भाग इसमें हमें भरना है। तो ये देखिए, ये आकृति एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ डब्बे हैं। क्या करना हमको, एक बटा चार भाग, मतलब एक में से एक चौथाई भाग भरना है। जैसे मान लो बच्चों, ये एक रोटी है, ये भी एक पूरा है। अब हम इसमें से बीच में से ऐसे डिवाइड करेंगे तो ये होगा एक रोटी का दो भाग, मतलब एक बटे दो। अगर हम इसे चार भागों में डिवाइड करेंगे तो एक दो तीन चार, एक बटा चार, मतलब एक रोटी का चार भाग। अगर इसका हम समान तीन भाग करेंगे तो एक बटा तीन, मतलब एक रोटी का समान तीन टुकड़ा। इसी तरह से हमें ये आकृतियाँ। अब हमें क्या करना है, इसका एक भाग भरना है। तो हम इस बॉक्स को भर देंगे और इस बॉक्स को भर देंगे, ये दोनों बॉक्स भर देंगे। तो ये हो जाएगा हमारा चार भाग में से एक भाग रंगीन हो जाएगा। उसके बाद एक बटा दो। अब यहाँ पे क्या करना है, हमको चार भाग है, यहाँ पे भी हमको दो भाग को भरना है। हम क्या करेंगे, यहाँ से ये आधा पूरा भर देंगे, फिल कर देंगे इस तरह से। इतना भाग, इतना आधा भाग हम पूरा भर देंगे। उसके बाद है एक बटा चार। अब क्या करेंगे, यहाँ पे एक दो तीन चार, चार भाग दिया, चार में से एक भाग हम भर दिए। अब क्या है एक बटा दो, यहाँ पे भी चार भाग है, इसमें से हमें दो भाग भरना है। इसे हम इस तरह से फिल कर देंगे। तो ये हो गया हमारा जो भी आकृति है उसका आधा भाग हम जो भी दिया है उसमें भर दिए। उसके बाद कुछ प्रश्न हैं, हल कीजिए। एक अलमारी का द्रव्यमान 815 किलोग्राम 25 ग्राम है और दूसरी अलमारी का द्रव्यमान 748 किलोग्राम 190 ग्राम है। दोनों अलमारियों का कुल द्रव्यमान ज्ञात कीजिए। हमें क्या करना है, इस तरह से लिखना है किलोग्राम और ग्राम। एक अलमारी का द्रव्यमान कितना, 815 ग्राम और 25 ग्राम, दूसरे का 748 किलोग्राम 190 ग्राम। इसको हम जोड़ेंगे तो कितना आएगा, एक हज़ार पाँच सौ तिरसठ किलोग्राम दो सौ पंद्रह ग्राम। तो दोनों अलमारियों का कुल द्रव्यमान कितना होगा, एक हज़ार पाँच सौ तिरसठ किलोग्राम दो सौ पंद्रह ग्राम है। ये आप लोगों को कॉपी में लिखना है। अब हम देखेंगे पच्चीस नंबर का। एक कमीज का मूल्य छः सौ पैंतालीस रुपये पंचानवे पैसे है और दूसरी कमीज का मूल्य तीन सौ अड़तीस रुपये अट्ठासी पैसे है।
ज्ञात कीजिए कि पहली कमीज़ दूसरी कमीज़ से कितनी महँगी है। अब हमें क्या करना है? रुपए और पैसे में हम लिखेंगे। पहली कमीज, एक कमीज कितनी रुपए की है? छः सौ पैंतालीस रुपये पंचानवे पैसे की है और दूसरी कमीज तीन सौ अड़तीस रुपये अट्ठासी पैसे की है। अब हम क्या करेंगे? पहली कमीज का जो दाम है उसमें से दूसरी कमीज का दाम को, मूल्य को घटा देंगे। तो घटाने के बाद कितना होगा? तीन सौ सात रुपये सात पैसे। मतलब पहली कमीज दूसरी कमीज से तीन सौ सात रुपये सात पैसे महँगी है। अब उसके बाद देखेंगे छब्बीस नंबर का। एक दुकानदार के पास तीन सौ तेरह मीटर सतहत्तर सेंटीमीटर कपड़ा है। उसने 208 मीटर उनसठ सेमी कपड़ा बेच दिया। ज्ञात कीजिए कि दुकानदार के पास कितना कपड़ा बचा। अब हम इसको लिखेंगे मीटर और सेंटीमीटर में। 313 मीटर सतहत्तर सेंटीमीटर कपड़ा था दुकानदार के पास, उसने बेचा किस कितना? 208 मीटर उनसठ सेंटीमीटर। अब 313 मीटर सतहत्तर सेंटीमीटर से हम क्या करेंगे? 208 मीटर उनसठ सेकंड को उनसठ सेंटीमीटर को घटा देंगे। कितना बचेगा? 105 मीटर 18 सेंटीमीटर। मतलब दुकानदार के पास 105 मीटर 18 सेंटीमीटर कपड़ा बचा। उसके बाद देखेंगे हम सत्ताईस सत्ताईस नंबर का। एक गाड़ी में बत्तीस लीटर तेरह मिली पेट्रोल था। ड्राइवर ने पंद्रह लीटर दो सौ सत्तर मिली पेट्रोल और भरवाया। ज्ञात कीजिए कि गाड़ी में कुल कितना पेट्रोल हो गया। क्या करना है हमें? उत्तर में हम लिखेंगे लीटर और मिलीलीटर में। ड्राइवर के पास गाड़ी में कितना पेट्रोल था? बत्तीस लीटर तेरह मिलीलीटर। उसने कितना पेट्रोल भरवाया? पंद्रह मीटर, पंद्रह लीटर दो सौ सत्तर मिलीलीटर। दोनों मिलाकर कितना हो गया? सैंतालीस लीटर दो सौ तिरासी मिलीलीटर। मतलब गाड़ी में कुल सैंतालीस लीटर दो सौ तिरासी मिली पेट्रोल हो गया। अब ये सारा क्वेश्चन आप लोगों को कॉपी में लिखना है।